हेलो, नमस्कार, आदाब, सलाम, सत श्री अकाल, केम छो, कसे काय, केरो हाल है, केना छी अहाँ सब, केमो नाचो, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, दुरुस्त होंगे और आपका समय बहुत मजे में बीत रहा होगा। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं शनि के बारे में। शनि, जिसका नाम सुनकर के एक बार दिमाग में झंझनाहट होने लगता है, लोग सोच में पड़ जाते हैं कि अब क्या होगा। इस सोच को बदलने की आवश्यकता है, क्योंकि शनि हर वक्त बुरा फल नहीं देता है। शनि को ऐसे दंड का देवता कहा गया है, दंडाधिकारी है वो, जज है शनि। आपके द्वारा किए गए अच्छे और बुरे कर्मों का फल जो है सो शनि के महादशा में आपको प्राप्त होता है, अच्छाई के रूप में या बुराई के रूप में। मित्रों, शनि जो है सो उसको पाप ग्रह, क्रूर ग्रह कहा गया है। जब लोग गुरु के महादशा में बहुत अच्छे तरीके से आराम से वक्त बिताते रहते हैं, समय पास करते रहते हैं, उनको बहुत मजा आता है, क्योंकि गुरु का महादशा अक्सर ज़्यादातर लोगों को 90-95% लोगों का अच्छा ही होता है। जैसे कि मैं अभी गुरु के महादशा में से शनि के महादशा में प्रवेश किया है मैंने, तो बहुत मजे से लोग उस दशा काल में बहुत ही कंफर्ट जोन में रहते हैं। और जैसे ही वो शनि के महादशा में प्रवेश करते हैं, उनको परेशानी महसूस होने लगती है। सब कुछ जो सिस्टम बना रहता है पहले से कंफर्ट लेवल में, वो कंफर्ट लेवल से हट करके एक स्थिरता की तरफ आने लगता है, क्योंकि शनि जो है सो स्थिर, स्थिर है, वो लोगों में स्थिरता लाता है, स्टेबिलिटी लाता है। मित्रों, आइए शनि के महादशा में क्या-क्या होता है, एक-एक किस राशि में बैठा है तो उसका क्या-क्या परिणाम होगा, उन सभी के बारे में चर्चा करते हैं। मित्रों, शनि अगर अच्छा हो, बलवान हो, तो जातक को धन का लाभ होता है, वो व्यक्ति काफी धनवान होता है उस दशा काल में। जन, व्यक्ति, समूह लोगों का प्रिय हो जाता है। सवारी, गाड़ी, घोड़ा, रथ, टू व्हीलर, फोर व्हीलर, इन सब की प्राप्ति होती है, उसका प्रताप बढ़ने लगता है। जगह जगह पर में शनि उसको विचरण करवाता है, भ्रमण कराता है, नए नए जगहों पर में लोग जाते हैं और देखते हैं, उनको कीर्ति की प्राप्ति होती है। और ये सब तो अच्छा हुआ, और साथ में आपके किए गए बुरे कर्मों का फल जो है सो रोग के रूप में आपको प्राप्त होता है। तो ये शनि का संक्षिप्त वर्णन है। लेकिन अब किस राशि में रहेगा तो क्या फल देगा, उस पर मैं चर्चा करते हैं। मित्रों, शनि अगर मेष राशि में है, प्रथम मेष राशि में है, तो इस दशा काल में आपको स्वतंत्रता की प्राप्ति होगी। आपको घर छोड़ करके कहीं दूसरे जगह जाना पड़ सकता है।
मर्म स्थान में, सेंसिटिव पैलेस में, जगह में आपको रोग हो सकता है, कुछ परेशानी हो सकती है, बीमारी वगैरह। चर्म रोग जो है आपको परेशान कर सकता है और भाई बंधु से आपका वियोग हो सकता है, टकराव हो सकता है भाई बंधु के बीच में, अथवा आप उनको छोड़ करके कहीं दूर जा सकते हैं अथवा वो आपको छोड़ के कहीं दूर जा सकते हैं। अब अगर वृषभ राशि में शनि है तो आपको बता दूं कि आपको गैस से संबंधित परेशानी हो सकती है, पेट में कला हो सकता है, परिवार में टेंशन, लड़ाई झगड़ा। इसके अलावा आपको बता दूं कि दस्त रोग जैसे कि डायरिया वगैरह वो हो सकता है। राजा से सम्मान की प्राप्ति हो सकती है। जो राजा है, जो आपके जगह का, जिस जगह पर में आप रहते हैं वहां का जो उच्चाधिकारी है, उससे आपको सम्मान की प्राप्ति हो सकती है, विजय लाभ आपको मिल सकता है। इसके साथ साथ जब मिथुन राशि में अगर शनि रहता है तो आपको बता दूं कि आपको कर्ज हो सकता है, ऋण हो सकता है, ये आजमाया हुआ है। आपको कष्ट होगा, चिंता होगा, परतंत्रता हो सकता है, आप किसी के अंडर में रह सकते हैं। ये सब मिथुन राशि का जो शनि है वो अच्छा नहीं होता है। कर्क राशि में अगर शनि हो तो आपको आंख से संबंधित, कान से संबंधित रोग हो सकता है, परेशानी हो सकती है, बंधु वियोग हो सकता है, भाई से आप दूरी बना सकते हैं, विपत्ति आ सकती है आप पर में, दरिद्रता आ सकती है, पैसों की कमी हो सकती है। इसके साथ साथ अगर सिंह राशि में शनि हो तो क्या होगा? सिंह राशि में जब शनि रहता है तो भी वो अच्छा परिणाम नहीं देता है। सिंह राशि में भी रोग की प्राप्ति होती है, कला होता है, आर्थिक रूप से आर्थिक पैसों की कमी का एहसास होता है। और कन्या राशि में हो तो क्या होगा? अगर कन्या राशि में शनि हो तो मकान निर्माण होता है। आपको अगर रहने के लिए घर नहीं है तो आप अपने लिए घर का निर्माण कर सकते हैं। उस समय में आपके पास इतना पैसा आएगा, इतना अर्थ आएगा कि आप अपने लिए मकान का निर्माण कर सकते हैं। अगर आपके पास घर है भी तो भी आप कहीं और पर में दूसरे जगह, तीसरे जगह, चौथे जगह मकान का निर्माण करने का योग बनता है। आपको बता दूं कि इस समय में, इस दशा काल में आपको भूमि लाभ का भी योग बनता है, यानी कि आप जमीन खरीद सकते हैं, प्रॉपर्टी बना सकते हैं, आप सुखी जीवन इस समय में व्यतीत करेंगे। लेकिन अगर तुला राशि में शनि हो तो क्या होगा? तुला राशि में अगर शनि है तो धन धान्य का आपको लाभ प्राप्त होगा, पैसा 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 जो है सो बहुत आएगा। इसके बाद विजय लाभ भी होगा। आप जहां पर में भी जाएंगे उस जगह पर में आपको विक्ट्री की प्राप्ति होगी, विजय की प्राप्ति होगी। आप वहां पर में जाकर के अपना पताखा जो है सो लहराएंगे। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि इतना ही नहीं, आपको भोग विलास की भी प्राप्ति होगी, आप सुख के चरम सीमा तक पहुँच सकते हैं। वस्तुओं की प्राप्ति होगी, विभिन्न वस्तुओं की। अगर आप वृश्चिक राशि में शनि है आपके कुंडली में तो क्या होगा? वृश्चिक राशि में शनि रहने के कारण लोगों को भ्रमण करना पड़ता है, घूमना पड़ता है, जगह जगह जाना पड़ता है, शनि उसको विचरण करवाता रहता है। कृपिन्न हो जाएँगे उस समय में आप आप पैसा रहेगा लेकिन खर्च नहीं करेंगे, यानी कि कंजूसी माइजर आप हो जाएँगे। आपको अच्छा कुछ प्राप्ति नहीं होगा उस समय में, जो है सदगति नहीं, आपको नीच गति की प्राप्ति होगी, आपकी दुर्गति हो सकती है। मित्रों, साधारण रूप से आपको आर्थिक कष्ट भी हो सकता है, पैसों की भी कमी महसूस हो सकती है, चाहे वो आपके कंजूसी के कारण हो अथवा अन्य कोई कारण हो। अगर धनु राशि में शनि है, शनि अगर आपके कुंडली के धनु राशि में है तो क्या होगा? धनु राशि में शनि जब रहता है तो आपको राजा से सम्मान की प्राप्ति होती है, जनता में आपकी ख्याति होती है, आप पॉपुलर हो जाते हैं। आपने कभी-कभी देखा होगा, अभी भी नेट पर में सुना होगा कि रातों रात कोई स्टार बन गया। कैसे? उस वक्त, उस समय के लिए उसमें उसको धनु राशि में जो है तो शनि का वास हो गया उसके कुंडली में उस वक्त के लिए, और वो तुरंत एट रैंडम पॉपुलर हो गया। कोई व्यक्ति धीरे-धीरे होता है। इतना ही नहीं, आनंद की प्राप्ति होगी आपको, प्रसन्नता होगा, यश मिलेगा हर तरफ। अगर मकर राशि में शनि हो तो उसको अच्छा नहीं कहा जाता है। मकर राशि का शनि बहुत बुरा फल देता है। मित्रों, मकर राशि का शनि हो तो आपको आर्थिक संकट का सामना करना पड़ सकता है। आपका, आपके साथ विश्वास नहीं होगा, आपके साथ विश्वासघात होगा। उस समय में लोग आपके पीठ पीछे चाकू मार देंगे, आपके साथ बन करके रहेंगे, ऐसा लगेगा कि वो आपके मित्र हैं, लेकिन आपके मित्र वो रहेंगे नहीं। तो अगर आपके कुंडली में मकर राशि में शनि है तो आप बिल्कुल सतर्क रहें शनि के महादशा में, नहीं तो भयंकर विश्वासघात, भयंकर हानि, भयंकर लॉस आपके साथ हो सकता है। आपको उस समय में बुरे व्यक्ति का साथ मिलेगा, अच्छे लोग आपके साथ नहीं होंगे। लेकिन वहीं पर में अगर कुंभ राशि में शनि हो तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा। कुंभ राशि में शनि अगर रहता है तो पुत्र की प्राप्ति होती है, पुत्र का सुख मिलता है, धन की प्राप्ति होती है, पैसा अपार आता है, अथाह पैसा आ जाता है। इतना ही नहीं, स्त्री का भी लाभ मिलता है, सुख मिलता है, कृति मिलती है, विजय मिलता है। यानी कि कुंभ राशि का शनि जो है सो हमेशा अच्छा फल, अच्छा परिणाम आपको देता है। लेकिन जब मीन राशि में शनि हो तो क्या होगा? अंतिम बता रहा हूं शनि की महादशा का। शनि की महादशा चल रही है और आपके कुंडली में अगर मीन राशि का शनि है तो क्या होगा? अभी मेरे कुंडली में शनि की महादशा स्टार्ट हुई है और मेरा जो शनि है वो कुंभ राशि का है, इसलिए इस दशा काल में मैं उम्मीद करता हूं कि मुझे धन, दौलत, रुपया, पैसा, गाड़ी, बंगला और भी कुछ बहुत कुछ प्राप्त होगा।
अगर आपके कुंडली में मीन राशि में शनि है और शनि की महादशा स्टार्ट हो चुकी है तो आपको बता दूं कि आपको अधिकार की प्राप्ति होगी। आपका जो अधिकार है जो आपको नहीं मिला था वो इस समय में मिल जाएगा। सुख की प्राप्ति होगी, सम्मान की प्राप्ति होगी, स्वास्थ्य का लाभ मिलेगा, उन्नति मिलेगी और भी बहुत कुछ आपको प्राप्त होगा। तो मित्रों, यही थी आज की हमारी वीडियो जिसमें हमने आपको बताने का प्रयास किया कि शनि के महादशा में क्या-क्या होता है। मैं चाहता तो पाँच मिनट में इस वीडियो को खत्म कर सकता था, एक ही बार में ओवरऑल सब कुछ बता करके आपको एंड कर सकता था, लेकिन वो सही नहीं होता। मेरा दिल नहीं मानता कि मैं आपको कैसे कुछ भी बता दूं, क्योंकि ये सब कोई मजाक की चीज़ नहीं है, ये बहुत बड़ी चीज़ें हैं। अगर मैंने जो बताया वो घटना आपके साथ घटित नहीं हुई तो आपका मुझ पर से विश्वास उठ जाएगा। इसलिए मैंने हर एक चीज़, मुख्य बिंदु सही तरीके से आपके सामने लाया और आपको अवगत कराया। अब आप देखें आपके कुंडली में जब भी शनि की महादशा स्टार्ट हो अथवा अगर आपकी कुंडली नहीं है तो इस प्रकार की चीज़ें जब भी हो तो आप समझ लें कि शनि की महादशा स्टार्ट हुई है और हमारे कुंडली में शनि के महादशा में शनि जो है सो इस राशि में बैठा हुआ है। जिसका शनि अच्छा नहीं है, जिसको शनि की महादशा, साढ़े साती, अंतर्दशा, ढैया कुछ भी चल रहा है और वो काफी परेशान है, तो वो ओम शंग शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करे, उसके लिए बेहतर रहेगा। हनुमान चालीसा का पाठ करे शनिवार को, मंगलवार को, प्रत्येक सोमवार को भगवान शिव को जल दे, शनि मंदिर में जाकर के दिया जलाए सरसों के तेल से, उसके लिए बेहतर रहेगा। इससे भी बढ़िया अगर वो सक्षम है तो सरसों तेल का दान करे। कैसे? तो किसी पात्र में रख करके पहले उसमें अपना चेहरा देख लेना है और फिर जाकर के उस तेल को किसी व्यक्ति को दान में दे देना है। तो मित्रों, यही थी आज की हमारी वीडियो जिसमें हमने आपको बताने की कोशिश की कि शनि के महादशा में आपके साथ क्या-क्या हो सकता है। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।